इसका नाम है दुगना मतलब उसका जो बल्य व्यास है वो दुगना होगा यह यहुदीप है एक लाख योजन का तो लवण समुद्र जो दो लाख योजन कहा है वो दो लाख योजन कहीं भी नापो व्यास बल्य व्यास अकेला व्यास नहीं अब मेंसरय सिनाइल लावन सम्धर से दुखना दाट की घंडदीप लबन सम्धर इस ते चोबें दुरा मुझा गदा थाया, तो हमारे पुरी गजी समझने आगी, अभी भी भी खाली आगी आगी याखको, नहीं आगी समझने, यह देखो, एक याकुदित तो यहारग दो, और दूसरा हमने यहारग दिया, डबल था ना, फिर एक आग दिया, एक यहारग द तेरा, चौजा, पंदरा, सोरा, सत्रा, अचारा, उननिस, वीज, इकेस, वाविस, तेविस, और एक रिशुटा है, चोईस, यहां है, तो पूरे चोंगीद आये हैं, पूरे के पूरे चोंगीद हुए हैं कि, माने जम्पू दीप से दुबना ये लावना कमदर का में स्तार ह है, तो दुबने का मतलब ये है, कि जम्पू दीप चितना एरिया लवना समुद्र के अदर चोवीश रखा जा साका है, चोवीश चाइम हो गया है, अभी तो उसकी तो डैक्त लोग बात है, उसकी बात ने इंगर रहे हैं, अपन तो सिर्फ एरिया की बात कर रहे हैं, तो सिर्फ जम्पू दीप से चोवीश गुनाज तो बडा ये लवना समुद्र ही हो गया, अब लपन समुद्र से डबल है दाख की गण, ऐसे तो तुने दूने करते पहुचो, आप महां सक, स्वयंपू रवना समुद्र के, तो स्वयंपू रवना समुद्र का विस्तार केतना जाएगा। उन मिलाकर कि यह असंख्या टीप और असंख्या समध्रों की चर्चा है हमारी दिमाग के उपर से जाने वादी चर्चा है। मुझे पता है यहां से बाहर ने करने के बाद में बहुत से लोग तो बात ही लिए घरते हैं। असंख्या तो रानन अन्से दीशे तो कुछ बात ही पंड़ी नहीं है यहां जों से करते हैं, अक्यों लम्दी बात ही है। रोज़ा टीवी की प्र spoil में ही नहीं देखता है। रॉह समधवित बात हैं। पता है आप इस पूरे स्वयंपूरामन समुत्र का पूरे मध्य भूप में इये तुभी प्रदेश ऐसा में है जहां हमारा जनम परण भी हुआ हूँ स्वयंपूरामन समुत्र में करम भूमी है बीच में भूप भूमी है स्वयंपूर अमन समद्र में मच्च हैं महा मच्च जिनकी चर्च आपने सुनी है अब प्रावचनों में वो महा मच्च उस स्वयंपूर अमन समद्र में है लहन समद्र में लिए है लहन समद्र में भी मच्च है हैं फिर उसके बाद में हैं कालो तक्री समुत्र उसमें भी मख़क्चे हैं हैं मच्चे हैं बहुत जादा पढ़े जिंगे ने कर बmak न 어떻 hopes रेश्वरां मीरें इसके बीच में जो असंख्यात पीप हैं और असंख्यात समुत्रे जल्च जीव नहीं एक भी समूटर ने हैं। समूद्र में कोई मश्ली मश्ली नहीं है। इसलिए मैं दिन में बात कर रहा था ना आपसे। वो मेरों करवन पर ले जाते हैं बाल तिरतंकर को। और शीर समूद्र का पाने ले आते हैं। और भीना शेनेगें पाने, आपसे कर देते हैं। इसलिए कालने है कि अविपकर नीर है सवर को। तो गलत बात हो यह dalej लोग है। तो गलत बात हैं। वहां जल्च जीव नहीं है। दिकलतत जीव वहां होते नहीं है। वो जो एरिया है, वो भूमी का एरिया है, कहां से कहां करता एरिया, कि धेखो अभी यह जो जमगुतीप था ना, जमगुतीप से दुगराता लाहन समुझ रहुदे, अब हमारे पास में कुछ ऑप्शन थो है नहीं, क्या, इसलिए हम क्या करेंगे हैं, जमगुतीप और कमार समद्र के पीछ में ही और दीट समद्र बनारों कर दोड़े जगे ही अपने पास में क्या करें कि देवदानी इतना बड़ा एविया है कि उसके पाउजून दीए जगे तो कम पढ़ती है ना लाउभण समुद्र कर लुंद्र के बाद में कई दाके घर्डीट्र है इततां संदर्ण में हैं Oops यह करें हैं कि कैसे की रचनाा है इसले हैं अभी तीसरा दीप है, उसका नाम है पुशकर दीप, ये जो तीसरा पुशकर दीप है, जो तीन नमबर पर जो एक पुशकर दीप बनाएं, ये टीसरा फुश़ती पूरा निक देना आधा, आधा कैसे करेंगे इसको, ये तो राच्छेिप में, तो राउन्ड शेप में आधा दो इसको, ऐसे, यहां के इस सरे बउड आधाओ इसको, बीच में एक परवत है, इस परवत का नाम है, मानुश उच्चार नाम का परवत, आगे जा नहीं सकते, किसके इसमें ट्राइग गया, यह परवत दाना जिया हमने, इसका मतब आधा को रह गया अंधर, यह तिसरा जीपता, यह आधा अंधर रह गया, और आधा बार चला गया, समझ में आ रही है न, जैसको नहीं आ रही हो बता दे न, उसी से पुछ नुबा आधागी पे है, यहां तक तू नरचनाय है नहीं प्रकारिकी हैं, और इसके बाहर, जो मानुच उस्तर नाम का परवत बता दिया है, इसके बाहर है बोवगुखूमी है, जगर ने बोवगूमी, किसके बाहर? दाई दीप के बाहर, मतलों आधा पुश कर दीप, फिर बीच के चितने अगों क्या जीव समुद्र हैं, सबने क्या हैं? जगन ने भोगूमी है अब भोगूमी की व्यवस्ताइं कैसी होती है यह वापन जब दीप में जब फोड़ी बहुत काल की चर्चा करेंगे तो कन करेंगे देखेंगे जबनी की चर्चा हो पाएं जगन भोगूमी के अंदर जल्चर जीव नहीं होते भोगूमी में मक्खी मच्चर गीडे मखोडे नहीं होते भोगूमी में विकलत्रय जीव नहीं होते दो इंट्री जीव नहीं होते, तीन इंट्री जीव नहीं होते, चार इंट्री जीव नहीं होते, असेनी बच्छे जीव नहीं होते, भोगुमी में और जर्चर जीव भी नहीं होते, पानी में रहने माले भी नहीं होते इसलिए ये जो भोगूमी है कितनी भोगूमी आएं सारे भोगूमी वाले मरगे फर्ग में जाएंगी असरो क्या तरियंचे बीच में इन भोगूमी ओंके अंदर तरियंचे रहते हैं योगलिया जानम लेते हैं बहुत सुंदर अध्वुत व्यवस्ताय हों की कहां तक चलना है अन्तिम ध्रीप तक पहुचो अन्तिम ध्रीप का नाम है स्वयंपूर अमन ध्रीप स्वयंपूर अमन ध्रीप मिला आपको कहीं इसमें स्वयंपूर अमन ध्रीप यह ब्लैक आई यह ब्लैक आई जो दे रही है वो स्वयम्पूरमण दीप के आश्ट वाली ब्लेक राउंड शेप में ये स्वयम्पूरमण दीप आधा जैसे यहां पुष्कर दीप ये मानुशुक्तर परवत था वैसे ही वहां उस दीप को दो हगों में बाटने वाला स्वयम्प्रह परवत है कुछ समझे में आ रहा है किया सामे रहा है जैसे पुष्कर दीप को ये पुरा पुष्कर दीप बेए इस पुष्कर दीप को दो हगों माटने वाला ऐसा बोला दार परवत था न मानुशुद दार परवत ऐसे ही लाष्ट में पहुँचो आप स्वयंपुरवन में स्वयंपुरवन दी उस दीख के बीच में भी ऐसा परवत है स्वयंप्रव स्वयंप्रव नहीं के नागे परवत भी मिलता है स्वयंप्रव ज्यादा अनुकूल रहता है यह स्वयंप्रव नाम का परवत ठीक है अभी स्वयंप्रक पर्वत के बीच में असंक्याद जीप और असंक्याद समुद्र थे उन सब में भोगूमी है इसका मतलब दुनिया में भोगूमियां सबसे ज़्याद है भोगूमी का एरिया सबसे ज़्याद है सुखी होते होंगे सब जितने भूब भूमियां जीम होते हैं, जितने भूब भूमियां जीम होते हैं, सब युगलियां जनम लेते हैं भूब भूमि भूले तो साजी व्यवस्ताइं कालपुरक्षों से होती है भूब भूमि भूले तो काम नहीं करना पड़ता है बोग भूमी बोले तो जैसा मागवाल ऐसा मिल जाता है काल चक्र की प्रभाव का है यह तो लाइफ टाइम है अनाधिय अनंत है यहां पर काल चक्र का प्रभाव नहीं है यहां सूर्य चंद्र का परिप्रमण भी नहीं है यहां जैसी नवस्ताय वैसी रहेगी, यह पर्मानेंट एही, यह पर्मानेंट जगत में भोग भूमी आएं, असंख्यात पीप समुत्रों में, कहां तक अतला ही? समुत्र भी भोग भूमी कहलाते हैं, और भोग भूमी हैं, इस वज़े से ही उसमें जर्चर जीव नहीं है, उन समुत्रों में, लाष्ट में चलो, सूर्य चंद्र गमन नहीं करते हैं, सूर्य चंद्र है तो सही, असंख्यात सूर्य चंद्र है, अभी वो टॉपिक ही नहीं ह अभी अपन जोतिश लोग के बारे में चर्चा करेंगे हैं देवगती नरग के बारे में चर्चा करेंगे कमी किसी शिवर में, तो देखेंगे उस टॉपिक को. अभी तो इतना समाझ नीचे, आप सूरीय चंडर तो हैं, लेकिन गमन नहीं करते हैं. सब जेखे दिन दिन जैसी लवस्ता है रहती है कहीं परवता दिखे कारण कहीं कहीं रातरी की इस्तेथी कुछ बनती हो पंदकार होगा वहां जैसी लवस्ता होगी ये दिन रात की लवस्ता है फूरे शंदर के कारण दिखे है चलिए स्वयम परवत तक पहुंच गए यहां तो भूमिया है, यहां की तो क्या बात करें हम पर संभर की देवकती में जाने वाले हैं, यूगलिया हैं, यह भी मैंने बात कहीं, कहीं हाथियों के यूगल हैं, कहीं गोडों के यूगल हैं, कहीं कुतों के यूगल हैं, कहीं शेरों के यूगल हैं, यूगल जनुन लेते हैं यूगनी मर जाते हैं उतने यूगन रहते हैं संध्याली फिक्सर तिरियंची ही तिरियंची ही क्योंकि इस मानुश उत्तर परवत के बाहर मानुश्य ही नहीं है सिर्फ तिरियंची है इस मानुश उत्तर परवत के बाहर मानुश्य हो सकते हैं कई नहीं हो सकते हैं पाए जा सकते हैं के नहीं पाए जा सकते हैं कैसे दिन में जैसे त्रस नारीवा लों का सथ ज़गाओं इस्थावर लोग में का था बैसे समझ में आगए ना समझ में क्या क्या बाते चूप मारणान थे समुधगात क्या पिच्छा से मनुष्य नतीजा जीव है यहाँ डाई जीव के अंदर मर के जनम लेना है यहाँ डाई जीव के बाहर मारणान थे समुधगात कर सकता है तो मनुष्य आयू के साथ में बाहर जाकर के आगया केवली समुद्गात किया है केवली वगवान के मनुष्य आयू करम का हुदय चल रहा है अभी और मनुष्य आयू करम के हुदय के साथ में पूरे तीन लोग में भैल गए डाई जीप के बाहर भी चले गए समय में आरी ही बात ऐसी उपात की अप्रिक्षा से लगाओ बाहर कोई जीव है तिरियन चित्हा आयूपूरी की मनुष्य बनना है उदर के करम भूमी का जीव इदर आना है करम भूमी में क्योंकि भूमी वाले तो स्वर्व में जाएंगे समनी हमसे तो वहां से दी यहां आना है वहां आयूपूरी हुई रास्ते में उसके आयू कौन से चलू हुई मनुष्य डाई जीप के बाहर से मनुष्य आयू शुरू हुई बले ही एक समय के लिए हो तो इन तीन अपेक्षाओं से डाई जीप के बाहर भी मनुष्यों का सद्भाव हो सकता है ठीक है बाकी जो मनुष्य उत्र परवत है बहुत संभाई शुड़ा ही है 1721 योजन हाइट कहिए इसकी मनुष्य उत्र परवत की अब 1721 योजन हाइट और ऐसा बानुष्य उत्र परवत जैसा पीछे की तरफ से ऐसा है कट में क्योंकि नीच उपर 424 योजन है नीचे 1025 योजन है 1721 योजन की इसकी हाइट है मानुष्य परवत की तो इसकी तेज़चा होता हो जाएगा जैसे अंडर की शेफ की इसकी परवत करें इनर खाइब देखे ऐसा दिखेगा और बाहर की तरफ से देखे तो ये इस तरह से है ये शेफ है 1721 योजन हाइट मानुष्य परवत ऐसा चाहब बना हो आए बाउंडरी दाइज इसकी बाउंडरी है इनकी आईट उचसे दगूल के प्रमान अंगूल से असंख्याक बीप समद्रों और एकी जिनकी भी लंबा इचोड़ा यादी बतलाई रही है सब प्रमान अंगूल से है प्रमान अंगूल मतलब समझ में आया क्या कुछ सब बतला है तब 2000 क्या कोस, लाइन गोली, क्या, 2000 क्या, 2000 क्या, 2000 का एक प्रमान योजन, 2000 का एक प्रमान योजन, और उत्सेद योजन, चार कोस का, उत्सेद योजन, चार कोस का, ठीक है न, प्रमान योजन, उत्सेद योजन, प्रमान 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 योजन, प्रमा वहां करम कुमी है, मनुष्य वला ही नहीं है, तिरियंच है, करम करना पड़ता है, मार काट भी होती है, महामच्च जैसे हैं, हजार जूजन का महामच्च है, उतकरष्ट आवगाहना कहिए, तिरियंच गती के जीवों में है, सरवतकरष्ट आवगाहना, सभी जीवों में, इतने बड़ा शरीक। 1000 युजन का नहीं… बहुत सारे हैं एक नहीं है ऐसे बहुत सारे छोटे भी है छोटे भी बहुत सारे इनकी सब्की साइश आरग ख़रकार से बतलाई है माने किनारे पर रहा है जोड़ी साइश के होते है अपन तो मैक्सिमम वाले की बात करते हैं, अपन अलकी बात क्यों करें? हजार योजन लंबाई वाला, हजार योजन लंबाई, पांसो योजन की चोड़ाई और धाइसो योजन का मोटा उसका पेड. महामच्य, इतना बड़ा है वो महामच्य कि जब वो मूँ खोले, तो मूँ खोले पर अपना जो यह है न गूगल अर्थ, अर्थ जो अपन देखते हैं, गूगल से, यह पूरा का पूरा अर्थ ऐसे मूँ खोले पर उसके पेड़ में सबाजा है. महामच्य के पास्तर पर जब डरने का काम नहीं है, वो मूँ खोले पर खोला रहता है वहाँ. अन्दर के रहने मच्य की बात कर रहा हूं है. असम्ख्यात ऐसे हैं, जो आसम्ख्यात सम्मेक दरश्टी हैं, बंच पुनस्ताम वर्ती हैं, हमें होनेज़ रहे, हम सम्मेक दरश्टी के लिए फीशे पढ़ें होनेज़ रहे, बहुत आसान है, वहाँ, क्या करें बोलो, वहां चले कहां कहां जाओंगे वहां भी तो सब नहीं होते सुबह मैंने कही ते लेख जी थे नहीं सुबह मैंने सुबह कही नरक के बारे में कि वहां बहुत आसाली से हो जाए तो लोग तहियार होते नरक जानी के तहियार होते इतना असाले तो वही जाके कर लएगे सम्यक दर्शन मैं ऐसा नहीं है यहां जाएंगे वहाँमिश्किल है और जहाँ चाहेंगे वहाँमिश्किल है कई بھی चले जाओ सब्सक्रे मושकिल दिखेगी और जहाँ आप चाओंगे ठान लोगे वही आसाले पर वो सक्तम नर्द की भुमी क्यो नहीं हो कहीं भी हो, कैसी भी प्रतिकूलता क्यो नहीं हो समय गर्शन की प्राप्ती हो सकती आध्नार आढ़सा स्वादवन हो सकता है ओं महा मच्छी के बारे में वो सब प्रसंग सुने है आप जोह ने मुह बाड़े गठा लेता है और आपनाप के पास में गूमता पिरता हुआ हूँ कोई साथ चामर जैसा चामर के जितने से साइच वाला तंदुन मच्च क्या पूरच है खाता ही नहीं इसकी जगर मैं होता तो तो क्या करता है वह हमामच क्या किया उसने साथ में नरग कैया यू बांध ली आप लूग क्या करते है महीं हिए थिखता है मैं तो ऐसा कर देता बेरी इन व्होगे ये साथ तो ऐसा क्या जाएल जाना चाहिए हम लूग क्या प्रतों प्रता तो वेसे शाम तक बैठे बैठे दिन रात के भारे में किसी राइजनेता के बारे असा कर देना चाहिए था उसको ऐसा डिसिजन लेना चाहिए था मोदी ने अच्छा डिसीजन दिया, मोदी ने खराब डिसीजन दिया, सारे यह करना इस कर रहे हैं सब तरफ वो तो फिर चलो कोई बात नहीं, जाहां कां तक आपके बात ही हो सकती है लेकिन टीवी की स्क्रीन पर चलने वाले सीरियस को देखते हुए जब आप मूवी देखते हुए ऐसा कहते हैं तो मुझे दिकरप बाता है यारी, मूवी डायेक्टर के इसाफ से चलेगी, इदर इसाफ से चलेगी आगे क्या सीन आने वाला है, आगे क्या होगा, उसको क्या दिखाना है वो सब उसके हिसाब से है, वो सब नक्की है, तो काई को दिकरप कर रहा है बिना मतलब के बिना मतलब व्यर्थ में रेठे रेठे हमारे जो दिकरप चलते रहते हैं इन विकल्पों का क्या फन मिलेगा एक अंभीरता से विचार करना चाहिए ये प्रत्मान व्योग का प्रसंद तो है ये तंदुन मच्चे महा मच्चे का ये करना व्योग भी ये बात कह रहा है पेट में मच्चली चले जाने से कोई परत नहीं पड़ता क्या ये भाव नहीं है तो इसका अर्थ कोई जटी ऐसा नहीं समझ लेना ये तो मच्चली की बात कर रहे हैं हम तो आनुई रही बात भाव की तो भाव नहीं करेंगे खालेंगे क्या अबरत पड़ता है बिना भाव के खालेंगे ऐसा नहीं होता है सुक्ष्मापी नैखदो हिल्सा परवस्तो निवन्दना बहुते पुल से हिल्सा एतन निफ्रती परिणाम विशुद्धे तरफिकारिया परिणामों की विशुद्धी के लिए आपको उस प्रवर्ती का भी त्याब करना आनिवारी है चलो मझ्ह देख दिया आपने तामन आज़ाएए देख दीरो तो पर चले आगे पटाप्र टाइम नहीं आगे बहुत-बहुत सारी कुस्तीचे देख दिया आपने गोण चलो महां वाहत कश सोच इंड़ अर अभ शा तो नहीं अनी देख लो देख लो फिर दुवारा आने का चांस नहीं स्वेंबू रावन समुद्रिक के बाद में क्या है कि स्वेंबू रावन समुद्रिक गोला कार है लाश्ट में उसके चाहूं तरफ प्रत्रियां बच रही है कॉर्मर्स बच रही है बचेंगे के नहीं बचेंगे जैसे समझो आप हमने यह आसंख्याद भी समझर बना दिये यहाँ गोला बार लाश्ट वाला समुद्र भी आ गया स्वेंबूर अबन समुद्र तो यह तो राउंड शेप में हैं सब अज यह कॉर्णर बचेंगे के नि बचेंगे इन कॉर्णर में क्या है एकर तुम चेट ले होगे नहीं है ऐसा मत को करम भूमी है तेरे अचिकती के जीव रहते हैं बोगते हैं, खाते पीते हैं, मर करके जहां जैसे उनके परिणाव होते हैं उसके एसाब से वो वहाँ से घमन करते हैं चले जाते हैं मने खुल मिला करके सवयंप्रफ पर्वरत के बाहर सब यगे पर करम भूबी है तो इस तरह से यह हमने बात की ठोड़ी से đनाई दीप के बाहर की यह बात की यह लवन समुद्र और कालो जदी समुझर के अंदर है हाँ तो ये स्वयम्प्रभ परवत के ब्यौन ये दियां देखेंगे तो वहां करम भूमी है और उसके साइड में अंदर भूमी है इस तरह का बटवारा करने दाएं कुवोग भूमियां भी वेचेतर प्रकार की आखरती वाले लोग होते हैं उसमें 48-48-96 वह भूमियां है जो लवण समुद्र में है और कालो जदी समुद्र में है चीक है तो लवण समुद्र में और कालो जदी समुद्र में दो ही जगे पर है कुभोग ढूमियां कुभातकतां के फंब में वहाँ जाते हैं जित्रप्रगार के अतरतिओं वाले जी होते हैं आप डों में से अनेकी लोग तो देव्दा ली आते हरे रहें आप गोजनें उपर चित्रपर गाए हो गाए हम उप्पादर भी जेता है हाँ ऐसे सुन बहुत लंबी होती है कि कान लंबे होते हैं, कुछ सींग वाले होते हैं, कुछ पुछ वाले होते हैं, हाथी जैसा उपर बंदर जैसा मूँ है, फूरा शरील मनुष्य जैसा है ऐसे विचेतर प्रकार के आकरती वाले जीव है, पुपात्र दान काम अखल भी हैं कि यो पात्र नहीं था और आपने दान दिया और उसका होने दुरूबियों किया मतलब उसका कुछे साथ तो गनपती का सुत्र जो देखा तो वो पुवी को देव के आपूज रहे हैं? नहीं है, ऐसा नहीं है कालपनिक है है यहां जो गनपती की पूजा की जाती है तो सब कालपनिक है तो कहां से आगया है क्या है यह भी है तो लोग जाने है लेकिन हम तो इस पष्ट रूप से इस बात को जानते हैं, हमारे शास्कोर भी गनपती शर्द का भी किया जाता है, गनपती गनधर के अर्थ में है, और प्रथम पूर की स्थापना इसलिए करते हैं, गनपती को इसलिए याद करते हैं, क्योंकि उनकी उपस्तिती ये बिना द करती तो कुछ हैं, ऐसा अस्तित को तो संभव भी नहीं, और उसमें तो अनेक तरह की विकरती आएगी, बहुत तरह की बादा पड़ी होगी, अभी हमारा वो विशय नहीं है, लेकिन कभी वो विशय चले, तो हम ऐसी बात कर सकते हैं, वो कैसा कैसा बताते हैं, कैसी कालपन दोग होते हैं, वो वहां के कनभूल वगरे कुछ खाते हैं, बाकी दोग सब मिट्टी वगरे खाते हैं, वहां की सब इसी तरह की युगरिया यह यह जी व्यवस्ता है, समुद्रों के अंदर नगर बने हुए हैं, शेयाने शेयानों को भोग कुमिया बनी हुए हैं, अलग वो जागर के बॉटर ले आया, नहीं, उसने जागर के सिगरेट ले आया, कुछ इजर उदर गरत साम करने लगा, यह सब कुपात्र दान ही है, इसने बहुत विचार कुरवक, विवेग कुरवक हमें दान दिया जाना चाहिए, यह हमारे को शिक्षा मिलती है. भूग वूमी के जीवेग कई बढ़ेद में जाता है? जूकि बहुत बढ़ेद उतम सबस्क्रत ऑनकूरत 30 स स्वर्ण जाना चाहिए, यह हमारे को शिक्षा मिलती है? सबसे बड़ा प्लस प्वॉंट यहे! छीना छवटी नहीं हैonst मृटी गरती नहीं है मार्पीट का भाव नहीं है रणाय जगड़े का भाव नहीं है जो है उसमें संतुष्ट है जो चाहिए हुप कलपर से जाहर के मांग लिया है सहेज मिल गया है क्या जगड़े का कांग। लेकिन सुनों, बडी किसिप की बात केता हूँ मिलता तो सबको है या लेक तो एक जैसा नहीं मिलता। इब ही पेड से आपने मिल उलाख जामुन मागे और मैंने लाख जामुन मागे खाने के लिए तो आपके गुलाब जमने के टेश अर वर दिश अपर तो कल भी अपने पार में पांच गिंटे का टाइम एक हम से खब बात करने के लिए महाने बहुत से अड़ चाहे हैं भुड़ोगे सब सर जिसे हम बोलते हैं आदिनाद महवान का भी जनमिया इसी मतलब बताते हैं कि के लज परवत से लिए इंडिया में नहीं है मतलब बाकी तर्दार तरही हैं तो उसके प्रिदी बोलते हैं और बाद के जब हम देखते हैं तो रहीं कहीं विस्षेशन में देता है कि बावडियां जो है जहां पर इच्छा से चीजी मुटी थी क्या यह भोग भूमी और यह सब इसी चीजी पर भोग भूमी थी काम के इसाब से चौते काम ने तिसरे सब से तो काड़ों की चर्च आये गली है, आप आगे के प्रैशन नत करों, पीछे के लोगों, आपी तर चो पढ़ाया है उसमें से खरो प्रैशन है, आगे तो अंगे निती बाते हैं, हाँ बोलियों कुमानुष द्वीप वाले समय घर्षन कोई बाता तो नहीं है उसमे लेकिन कुछ ऐसा कारण नहीं दिखायों देता, परिस्तियां ऐसी कुछ लगती नहीं है, कही ऐसा निश्यत जी बात पर अगे पांदे में नहीं आई है, तो वो सबता है, समय घर्षन में कोई बाता नही वह बात करें तो भी शकती है ना? उसमें क्या दिकते है? किसी उजाति समनाने के मात्यम से पिछले भावा इस्परन हो गया तो संभवे इस तरह की बात्या और गुरू प्रेश्ट उजगाँ? और है जात्री डाओ के मात्याः लिए सभूद्र के निचे राधार रहें यह ना? अधाः जाओ जाओ आएगे लिए भी का ने रहे है? अभी तो आया हिए कि उपकी आए इन्दर आयाँ अपकी तो जामूदीम के अंदर है अभी तो बाहर की बात कर रहे है कि नहीं कि नहीं हो सकता है ना मैंने कान वह भूमियों में